नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोग सामने कंडेल का पेड़ लेकर आया हूं इस राहस मैं अद्भूत चमतकारी दुनिया में एक से बढ़कर एक पेड़ पोधे इस धर्ती में उत्पन हुए है जो हमारे लिए अम इसने तकलीफों को दूर नहीं कर पाते हैं तो देखो दोस्तों आज मैं आप लोगों सामने कंडेल का पेड़ लेकर आया हूं और इसी कंडेल फाइदे के बारे माज मैं आप बताऊंगा कि यह कंडेल हमारे सरीर के लिए कितना फाइदे मंद है तो देखिए दोस्तों यह है कंडेल का फूल या फूल बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है कुपीदार दिखाई देता है और पीला पीला सुनेहरा रंक दिखाई देता है और मैं इसका फल भी आपको दिखाता हूं आप फल भी देख लीजिए देखे रहें पहिचाने रहें तो आप देखे रहें पहचाने रहें तो आपको यह पहचानने में दिक्कत नहीं होगा जहां भी देखो तुरंत पहचान लोगे दोस्तों यह पेड कनेर का कंडेल का अधिकतर जो है मंदिर के आंगन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा क्यूंकि इसे लोग पूजा पाट में इसके फूलोग इस्तमाल करते हैं उपयोब करते हैं और बहुत से लोग बाग बगीचों में खेत खरियान भी लगाग रखते हैं सुंदर्ता के लिए दोस्तों इस कंडेल के पत्तों को अगर आप तोडेंग ने तो उसमें सदूध निकलता है यह देखी बहुत हलका सदू करता है तो चलो दोस्तों मैं उमीद करता हूं आप इस पौधे को इस जड़ी बूटिक पहिचान चुके होंगे तो आओ चलो इसके फाइदे बारें भी जानने किया कितना फाइदे मंद है हमारे सरीर के लिए तो दोस्तों कहते हैं ने जहर को जहर मारता है या पौधा कंडेल का दोस्तों कहते हैं ने जहर को जहर कारता है या पौधा कंडेल का एक जहरीला पौधा होता है इसलिए अगर हमें कभी भी कोई जहरीला कीडा काट ले तो उस जहरीले कीडे के काटे हुए अस्थान पे अगर इसके पत्तों का दूद निकाल कर लगाया जाए तो ज जहरीले कीडे के काटे हुए जहर का असर जो है खतम होने लगता है कम होने लगता है अब जहरीले कीडे में जैसे माल लीजिये बर्रो हुआ ततया हुआ मधु मक्खी हुआ या फिर विच्छु हुआ या फिर सांप ने डस लिया काट लिया तो सांप के डसें भी आप इसके इस्तमाल कर सकते हैं, वो तरीका मैं आपको लाश्टम बताऊंगा कि किस तरह से उपयोग करना है साप के काटने पर, पहले हम छोटे मोटे बीमारियों ठीक करने को उपाई जाने, तो दोस्तों यह जहरीले कीडे के जहर को नश्ट करता है, और साथ में तोचा रोग भी ठीक करता है, जैसे माल लिजे किसी को दाद है, खाज है, खुजली है, जिमा है, अकवत है, अपरस है, किसी भी परकार तोचा रोग हो, तो आप इसके पत्ते को पत्थर के सिल में पीस कर, इसका एक लेप बनाएं, और उस लेप को तोचा रोग पर लगाएं, तो पता है दोस्त इसके पत्तोग लेप से तोचा रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगो भी जड़ से कुछ दिनों के अंदर, और भी फाइदे इसके हैं, इसका उप्योग उपरी तोड से हम हर बिमारी कर सकते हैं, अगर किसी बालोग बिमारी हो, बाल जड़ता हो, तो भी आप इसके पत्तोग रस निकाल कर बालोग जड़ में लगाएए, तो बालोग का रोग नश्ट हो जाएगा, और यह जो आप देख रहे हो, फल, यह फल तो अभी कच्चा है, और जब पक जाता है, तो यह फल पकने पर इसके दबा देंगे, तो इसका अंदर बीज निकलता है, वह बीज बहुत तो दोस्तों, अगर किसी को हाथ पहर में दर्द होता हो, तो आप इस फल को लेकर, करीबन पंदरा बीज फल ले लीजिए, और कुछ पत्ते ले लीजिए, दोनों को मिलाकर, कुछ क्या कम से कम 200 गराम तक ले लीजिए, फल और पत्ते दोनों मिलाकर, और एक लीटर सरसोग तेल में डाल कर खुब पकाईए, खुब पकाईए, जब पकते पकते एकदम यह जल कर काला हो जाए, तब आप उस तेल को उतार कर किसी बोटल में रख लीजिए, और फिर आप कमर दर्द में, घुटनों के दर्द में, जोड जोड के दर्द में, चो वह दर्द ठीक होगा, और अगर चाहते हैं उस तेल को आप खुजली में लगाना, तो पूरे बदन में अगर किसी खुजली हुआ है, तो आप कपूर मिलाकर पूरे बदन में लगाए, खुजली ठीक हो जाए, अब खुजली चाहे, पक नहवा खुजली हो, या सूखा ठीक होता है, लेकिन जो पकनवा खुजली होता है, पानी फेकने वाला, उसका पानी जहां जहां लगता है, नया नया खुजली दाने उत्पन हो जाते हैं, वह बहुत खतरनाक और खराब रोग होता है, रोग तो सभी खराब होते हैं, कोई रोग अच्छा नहीं होता है, द जिस पौधेग पास मैं खड़ा हूँ, इसके फूलों का रंग तो पीला है, और इसी तरीके से जो अलग-अलग परजाती पौधे होते हैं, उनके फूल का रंग अलग-अलग होता है, किसी का सफेद फूल होता है, किसी का लाल फूल होता है, और किसी का केसरिया फूल होता है तो इसके चार पर जाती है और इसे कंडेल कें और इसी बगल में इसका एक पर पर जाती है जिसे कनेर कें है गए यह कनेर है कनेर और कंडेल में difference है या कनेर है इसके पत्ते थोड़े मोटे मोटे होते हैं और इसके फूल भी अलग होते हैं यह इसके फूलों के डिजाइन भी अलग होते हैं और इसके फली के डिजाइन भी अलग होते हैं इसके फली लंबे-लंबे होते हैं और यह कंडेल है इसके पत्तों का डिजाइन अल यह कनेर का हैं और यह कंडेल का है तो मैं आपको दीछ और नहीं देखिए यह फल गोल होता है और इस खनेर का फल रभल होता है आप देख लाण और नहीं दोनों तीफ्रेक बहुत लोग दोनों को एक ही में लपेट देते हैं तो आप थोड़ा इसको समझेए अब चलो हम कंडेल के और कुछ फाइदों को बारे में जाने कि या कंडेल हमारे लिए और क्या-क्या फाइदे हैं तो हां दोस्तों मैंने बताया था कि अगर किसी को अचानक खेतोत खरियान में ज इलाज तक पहुंचते पहुंचते हम अपने आपको किस तरीके बचाए मैं उसका उपाए बता रहा हूं कि माल लीजिए डाक्ट्री सुबदा अभी नहीं है और एमर्जनसी में आपको सांप ने काट लिया तो आपको क्या करना है वो जान लीजिए ताकि जरूवत में काम दोस्तों अगर किसी को साप ने डस लिया है तो आप किसी धार-दार हतियार से बिलेड से साप के काटे हुए जगे को थोड़ा और कार दीजिए फार दीजिए इतना फाड़िए कि वहां कि जहरीला खून बाहर निकाला जा सके तो दोस्तों साप के काटे हुए अस्तान को उसे दबा दबा कर वहां का खून बाहर गिराए निकालिए ताकि खून के साथ में 20 भी बाहर गिर जाए और जहां पर साप काटा हो उससे करीबन 6 इंच या 7 इंच उपर किसी रसी से या रुमाल से बान दीजिए ताकि ब्लड सर्कुलेशन रुख जाए और जहर का प्रभ पूरे सरीर में ना फैल पाए इतना हुसियारी चलांकी जो लोग करते हैं वही लोग बच पाते हैं क्यूंकि भाई देखिए साप का जहर पूरे सरीर में अगर फैल गया तो ब्रेन तक पहुंच गया तो ब्रेन हम्रेज हो जाता है ब्लड पेसर हाई होने को जिस हार्ट अ हो जाता है तो इसलिए जहां तलग हो सके साप के विसको जहर को पूरे सरीर में फैलने से रोका जाए तब तक रोका जाए जब तक होस्पीटल तक नहीं पहुंच पा रहे हो तो इस मेरे इस उपाय को प्रथामिक उपाय कहते हैं प्रथम उपचार कहते हैं तो दोस्तों ब बचा लेते हैं जैसे माली जे सापों पकड़ने वाले जो लोग होते हैं सफेरा होते हैं तो वो लोग ऐसा ही करते हैं मैंने उनसे जानकारी हासिल किया और कई बार मैंने उनको करते हुए देखा भी इसलिए मैं यह बात आपको बता रहा हूं तो जब आप खून निकाल देत और फिर उसके बाद आप इसका नेर के पत्तों को कूंट पीस कर इसका चटनी बना कर साप के काटे हुए जगे पर रख दीजिए तो बचा कुचा जहर यह खीच लेगा फिर उसके बाद आप हॉस्पीटल में जाकर अपने आपको चेक करा लिजिए लेकिन यह प्रथम उपचार आप इमर्जंसी में कर सकते हैं अगर अचानक रात भी रात या ऐसे जगे पर आपको साप निकाट लिए जहां पर इलाज करने का भी समय नहीं है या फिर अगर हमारी जानकारी लाबदायक हो फाइदे मंद हो तो हमारे चैनल लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक